सवाल है, अल्लाह ने कितनी उम्मतों को पैदा फरमाया है? ऑप्शन ए तकरीबन 1000, ऑप्शन बी तकरीबन 500, ऑप्शन सी तकरीबन 99, ऑप्शन डी तकरीबन 100। सही जवाब है ऑप्शन ए तकरीबन 1000। अगला सवाल है, वो कौन सा परिंदा है जो फरिश्तों को देखकर बोलता है? ऑप्शन ए कबूतर, ऑप्शन बी कोयल, ऑप्शन सी मुर्गा, ऑप्शन डी कौवा। सही जवाब है ऑप्शन सी मुर्गा। अगला सवाल है, किस जगह जनाजे की नमाज पढ़ना जायज़ नहीं है? ऑप्शन ए कब्रिस्तान में, ऑप्शन बी कब्रिस्तान के बाहर, ऑप्शन सी मस्जिद और ईदगाह में, ऑप्शन डी रोड पर। सही जवाब है ऑप्शन सी मस्जिद और ईदगाह में। अगला सवाल है, दूसरा आसमान किस चीज़ का बना है? ऑप्शन ए सोना का, ऑप्शन बी चांदी का, ऑप्शन सी मिट्टी का, ऑप्शन डी बादल का। सही जवाब है ऑप्शन बी चांदी का। अगला सवाल है, वो कौन सा जानवर है जो शैतान को देखकर चिल्लाता है? ऑप्शन ए गधा, ऑप्शन बी कुत्ता, ऑप्शन सी गाय, ऑप्शन डी शेर। सही जवाब है ऑप्शन ए गधा। अगला सवाल है, कुरान पाक में कुल कितने सजदे हैं? Option A 10, option B 12, option C 14, option D 16। सही जवाब है ऑप्शन सी 14। सवाल है, हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहाँ शहीद हुए? ऑप्शन ए मक्का में, ऑप्शन बी करबला में, ऑप्शन सी मदीना में, ऑप्शन डी फ़िलिस्तीन में। सही जवाब है ऑप्शन बी करबला में। अगला सवाल है, किसके जनाजे को 40 दिन बाद दफन किया गया था? Option A Habil, option B Qabil, option C हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ऑप्शन डी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु।
सही जवाब है ऑप्शन ए हाबिल। अगला सवाल है, किस नबी की 99 बीवियां थी? ऑप्शन ए हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, ऑप्शन बी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, ऑप्शन सी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। सही जवाब है ऑप्शन बी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। अगला सवाल है, दुनिया में सबसे ज़्यादा इल्म किसके पास है? ऑप्शन ए साइंसदां, ऑप्शन बी हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ऑप्शन सी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऑप्शन डी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। सही जवाब है ऑप्शन सी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगला सवाल है, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छी औरत की क्या पहचान बताई है? ऑप्शन ए सच्ची औरत, ऑप्शन बी नमाजी औरत, ऑप्शन सी शौहर की फर्मा बरदार, ऑप्शन डी नेक औरत। सही जवाब है ऑप्शन सी शौहर की फर्मा बरदार औरत। सवाल है, सातवें आसमान के फरिश्ते किस चीज़ में लगे हुए हैं? ऑप्शन ए बारिश बरसाने में, ऑप्शन बी दुआ करने में, ऑप्शन सी अल्लाह की इबादत में, ऑप्शन डी गुनाह लिखने में। सही जवाब है ऑप्शन सी अल्लाह की इबादत में। अगला सवाल है, हमारे नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने साल तबलीग किए? ऑप्शन ए 16 साल, ऑप्शन बी 20 साल, ऑप्शन सी 23 साल, ऑप्शन डी 40 साल। सही जवाब है ऑप्शन सी 23 साल। अगला सवाल है, शैतान किस बात से खुश होता है? ऑप्शन ए माँ बाप को सताने से, ऑप्शन बी बच्चों को मारने से, ऑप्शन सी शौहर और बीवी के झगड़े से, ऑप्शन डी बीवी को मारने से। सही जवाब है ऑप्शन सी शौहर और बीवी के झगड़े से। अगला सवाल है, अजान के वक्त बात करने वाले का अंजाम कैसा होगा? ऑप्शन ए हमेशा बीमार रहेगा, ऑप्शन बी हमेशा कर्जदार रहेगा, ऑप्शन सी मौत के वक्त कलमा नसीब नहीं होगा, ऑप्शन डी मुश्किल से रूह निकलेगा।
सही जवाब है ऑप्शन सी मौत के वक्त कलमा नसीब नहीं होगा। अगला सवाल है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कौन सी पूरी सूरत नाजिल हुई? ऑप्शन ए सूरा फातिहा, ऑप्शन बी सूरा मोहम्मद, ऑप्शन सी सूरा इकरा, ऑप्शन डी सूरा यासीन। सही जवाब है ऑप्शन ए सूरा फातिहा। अगला सवाल है, शादी में जूता चुराई का रस्म करना कैसा है? ऑप्शन ए जायज़ है, ऑप्शन बी सवाब है, ऑप्शन सी हराम है, ऑप्शन डी हलाल है। सही जवाब है ऑप्शन सी हराम है। सवाल है, इसमें से किस जानवर की कुर्बानी जायज़ नहीं है? ऑप्शन ए भैंस, ऑप्शन बी भेड़, ऑप्शन सी ऊँट, ऑप्शन डी शेर। सही जवाब है ऑप्शन डी शेर। अगला सवाल है, सूरज का पश्चिम से निकलना किस चीज़ की निशानी है? ऑप्शन ए ख़तरे की, ऑप्शन बी भूकंप की, ऑप्शन सी ज़्यादा गर्मी की, ऑप्शन डी क़यामत की। सही जवाब है ऑप्शन डी क़यामत की। अगला सवाल है, क़यामत के करीब दुनिया से सबसे पहले कौन सी नेमत उठाई जाएगी? ऑप्शन ए पानी, ऑप्शन बी शहद, ऑप्शन सी खजूर, ऑप्शन डी फल। सही जवाब है ऑप्शन बी शहद। अगला सवाल है, पानी को कितनी सांसों में पीना सुन्नत है? ऑप्शन ए 1, ऑप्शन बी 2, option C 3, option D 4। सही जवाब है ऑप्शन सी 3। अगला सवाल है, सबसे पहले जुमा किसने कायम किया? ऑप्शन ए हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ऑप्शन बी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ऑप्शन सी हज़रत असद बिन ज़ुरारा, ऑप्शन डी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु।
सही जवाब है ऑप्शन सी हज़रत असद बिन ज़ुरारा। अगला सवाल है, islam में सबसे पहले मुफ्ती कौन हुए? ऑप्शन ए हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऑप्शन बी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ऑप्शन सी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ऑप्शन डी हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। सही जवाब है ऑप्शन सी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अगला सवाल है, Allah ko upar wala kahna kaisa hai? ऑप्शन ए गुनाह है, ऑप्शन बी सवाब है, ऑप्शन सी कह सकते हैं, ऑप्शन डी नहीं कह सकते हैं। सही जवाब है ऑप्शन डी नहीं कह सकते हैं। अल्लाह पाक को ऊपर वाला कहना सही नहीं है, क्योंकि अल्लाह पाक हर जगह मौजूद है। इसीलिए बेहतर है कि अल्लाह को उनके नाम से ही बुलाएं और कमेंट में बताएं कि अल्लाह पाक के कितने नाम हैं। सवाल है, सबसे पहले गेहूं की खेती किसने की? ऑप्शन ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, ऑप्शन बी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, ऑप्शन सी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। सही जवाब है ऑप्शन ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। अगला सवाल है, दुनिया में सबसे पहले सर के बाल किसने मुंडाया? ऑप्शन ए हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, ऑप्शन बी हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम, ऑप्शन सी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम। सही जवाब है ऑप्शन सी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। अगला सवाल है, कुर्बानी करना किस नबी की सुन्नत है? ऑप्शन ए हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऑप्शन बी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, ऑप्शन सी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। सही जवाब है ऑप्शन बी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। अगला सवाल है, इंसान का खून पाक है या नापाक? ऑप्शन ए पाक है, ऑप्शन बी नापाक है। सही जवाब है ऑप्शन बी नापाक है। अगला सवाल है, क्या मैयत का बोसा ले सकते हैं? ऑप्शन ए हाँ ले सकते हैं, ऑप्शन बी नहीं ले सकते हैं, ऑप्शन सी गुनाह होगा, ऑप्शन डी अदब के ख़िलाफ़ है।
सही जवाब है ऑप्शन ए, हाँ, ले सकते हैं। अगला सवाल है, नापाक बिस्तर पर सोना जायज़ है या नहीं? ऑप्शन ए जायज़ है, ऑप्शन बी नाजायज़ है, ऑप्शन सी मकरूह है, ऑप्शन डी मना है। सही जवाब है ऑप्शन ए जायज़ है। जायज़ है, लेकिन अगर बिस्तर पर गंदगी लगी है और उसी गंदगी पर सो गए तो नापाक हो जाएगा, और अगर बिस्तर पर पेशाब किया गया हो और वो सूख गया हो तो उस पर सोने से नापाक नहीं होंगे।